लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन ख़बरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए अपने जीले में स्थीती सम्हानले के लिए लगातार काम करते रहें इसे जीले में अन्य लोगों का होसला भी बढ़ा और आपसे प्रेणा भी मिलेगी बहुत से ऐसे हैं जो कई कई दिनों तक घर नहीं जा पाए अपने घरवानों से नहीं मिल पाए कई लोगों ने अपने परिवार के एहम सदश्यों अपने करीबियों को खोया भी है इस मुश्किल के बीच आपने अपने कर्तव्य को सरवोच्च प्रात्फिकता दी है अभी आप से मैं कई साथियों से अपने अनुभव सुनने का मुझे अवसर मिला वैसे मेरे सामने काफी लोग हैं लेकि हर एक को तो संबव नहीं हुआ है लेकिन हर एक के पास कुछ से कुछ नया था कुछ से कुछ इनोवेटिव था और अपने तरीके से रास्ते खोजे थे और सफलता के लिए यही सबसे बड़ा काम का होता है कि आप मुल्भूत विचार को कितना लोकलाइज बना करके सेट तरके उसका उप्योग करते हैं कई अच्छे इनोवेटिव प्रयास है जिन लोगों का आज बात करने का मोका नहीं मिला है उनके पास भी बहुत कुछ होगा मेरा आप सबसे आगरह है का बिना संकोच आपको लगता है कि जो चीज आपने अच्छी की है अच्छे ढंक से की है वो मुझे जुरूर भेजिये लिख करके मेरे तक पहुचाईए और मैं इसका अन्य जिलों में उप्यों कैसे हो इसकी जरूर चिंता करूँगा क्योंकि आपकी मेहनत आपके इनोवेशन्स ये देश के भी काम आने चाहिए और मुझे विश्वास है आज जितनी बाते मेरे सामने आई यह सी बहुत सी बाते है जो हमें काम आएगी और इसलिए मैं आपसे इंतजार करूँगा कि आप अपनी कुछ चीजे जुरूर मुझे मेरे से सहर करिए आपके हर प्रयास की मैं भूरी भूरी प्रसमसा करता हूँ सराना करता हूँ साथियों हमारे देश में जितने जिले हैं उतनी ही अलग-अलग चुनवतियां भी हैं एक तरह से हर जिले के अपने अलग चैलेंजीज है आप अपने जिले के चैलेंजीज को बहुत बहुत बहुतर तरीके से समझते हैं और इसलिए जब आपका जिला अगर जितता है तो मतलब देश जितता है जब आपका जिला कोरोन को हराता है तो देश कोरोना को हराता है अन्य इसलिए जिले का मिजाज गाउं गाउं में एक मेसेज और गाउं के लोग जिस प्रकार से ववस्ताएं करते हैं मैं तो हराम था पिछले बार जब कि ये कालखन था और पता नहीं था कि इस स्थिति में कैसे करना फिर भी हमने गाउं में एग्रिकल्चर सेक्टर के लिए कोई लॉटडाउन नहीं लगाया था और मजा यह है कि खेतों में गाउं के लोग काम करते थे तो खेत में भी सोशल डिस्टन्सिंग के साथ खेती के काम शुरू किये थे पिरली बार आपको याद होगा मतलब हमारे गाउं कितनी तेजी से संदेश को पकड़ भी लेते हैं और अपनी जरूरत के हिसाब से उसको बोडिफाई करके पक्का कर लेते हैं गाउं की यह थाकत है मैंने देखा है आज भी कई गाउं ने अपने हाँ आना जाना सब बहुत अच्छे रंग से मैनेज किया है गाउं की जरूरत के लिए एक या दो लोग बाहर जाते हैं चीजे लेकर के आते हैं गाउं में बार देते हैं और गाउं मैंसे कोई मेवान भी आए तो उसको पहले बाहर रखते हैं गाउं की अपनी एक ताकत होती है उस ताकत का अपना उप्योग होता है और मैं साथ कहना चाहूँगा कि कोरोना के खिलाफ इस उद्ध में आप सब लोग एक बहुत महत्मपुण भूमी काम है आप एक तरह से इस उद्ध के फिल कमांडर है जैसा कि किसी भी युद्ध में होता है फिल कमांडर बड़ी योजना को मुर्त रूप देता है जमीन पर उस लड़ाई को लड़ता है परिस्तिति के अनुसार निलने लेता है आप सब भारत की इस लड़ाई के महत्मपुन फिल कमांडर के रूप पर आज नेतुरत्व समाल रहे हैं और इस वाइरस के खिलाफ हमारे हत्यार क्या है हमारे हत्यार है लोकल कंटेंडमेंट जोंज एग्रेसिव टेस्टिंग और लोगों तक सही और पूरी जानकारी होस्पिटल्स में कितने बेड़ उपलब्द है कहां उपलब्द है एज जानकारी आसानी से उपलब्द होने पर लोगों की सहुलियत बढ़ती है इसी तरह काला बाजारी पर लगाम हो ऐसे लोगों पर सक्त कारिवाई हो या फ्रंट लाइन वर्कस का मोरल हाई रखकर उन्हें मोबिलाइज करना हो एक फिल कमांडर के रूप में आपके प्रयांस पूरे जिले को मजबुती देते हैं फ्रंट लाइन वर्कस को आपके कंडक्ट और एक्शन से हमेशा प्रिर्णा मिलती हैं उनका भरोसा और बढ़ता है मैं आपसे एक और बात कहना चाहूंगा अब इसलिए अगर आपको कहीं लगता है कि सरकार द्वारा बनाई पॉलिसी में जीला स्तर पर किसी इनोवेशन की ज़रूरत है उस इनोवेशन से पॉलिसी को ताकत मिलेगी तो मेरा आपको खुली छूटे आप जुरूर कीजिये अगर ये इनोवेशन आपके जिले की थानिय जरूरतों की हिसाबवे हैं तो उसे उसी हिसाब में करिए अगर आपको लगता है कि आपने जो इनोवेशन किया है वो पूरे प्रदेश के लिए या पूरे देश के लिए बेनिफिशन है तो उसे सरकार तक भी पहुंचाईए अगर आपको अपने अनुभवों से तेजी से बदलती परिस्तित्यों के हिसाब से पॉलिसीज में किसी सुधार की जुरुत लगती है तो उसका भी फिडबेक जरूर पहुंचाईए विना संकोच पहुंचाईए क्योंकि ये लड़ाई ऐसी है कि हम सम मिलकर के सोचेंगे सब मिलकर के नई नई चीज़े ले आएंगे तब जाकर घम कर पाएंगे साथियों आपके जीले की सफलता बाकी जीलों के लिए एक उधान बन सकती है उनकी भी मदद कर सकती है कोरोना से निपटने के लिए जो भी बेस्ट प्रक्टिसेज हैं उनको भी हमें एड़ अड़ करते चलना है आपके बहुत से साथी ऐसे जीलों में होंगे जहां कोरोना संकरमा पिक पर पहुँचने के बाद अब कम हो रहा है उनके अनुभवों से सिख कर आप अपने जीलों में अपनी रणदिती को और मजबूत करते रहेंगे तो कोरोना के खिलाब लढ़ाई और आसान होगी साथीोँ इस समय कई राज्जों में कोरोना संकरमाण के आखड़े कम हो रहे हैं कई राज्जों में बड़ भी रहे हैं कम होते आखड़ों के बीच हमें ज़्यादा सतर्क रहने की जरूत है बीते एक साल में करीब करीब हर मिटिंग में मेरा यही आगरा रहा है कि हमारी लड़ाई एक जीवन बचाने की है एक एक जीवन बचाने की है हमारी जिम्मेदारी संक्रमन को फैलने से रोकने की भी है और ये तभी संभव है जब हमें संक्रमण की स्केल की सही जानकरी होगी टेस्टिंग, ट्रैकिंग, आइसोलेशन, ट्रीट्मेंग और कोवीड एप्रोक्रेट बिहेवियर इस पर लगातार बल देने रहना जरूरी है कोरोना की इस दूसरी वेव में, अभी गरामीर और दुर्गम छेत्रों में हमें बहुत ध्यान देना है इसमें फिल्ड में बिताया हुआ आप सभी का अनुभव और आपकी कुशलता ये बहुत काम आने वाली है हमें गाउं गाउं में जागुता भी बढ़ानी है और उन्हें कोविड के इलाज की सुविधाओं से भी जोड़ना है बढ़ते हुए केसों के और संसाधनों की सिमाओं के बीच लोगों की अपेक्षाओं को उचीत समाधान देना हमारी सबसे बड़ी प्राक्षिक्ता है सारी चुनोतियों के बीच समाध के सबसे निचले छोर पर खड़े व्यक्ति का चेहरा ध्यान में रखते हुए हमें काम करना है उसका कोष्ट दूर हो उसको मदद मिले हमें ऐसी व्यवस्ताओं को और मजबूत करना है इस बहुत बड़े वर्ग तक जब प्रशासन का एग भी व्यक्ति पहुँचता है तो या उससे संपर करता है उसकी बात सुनता है तो उससे बहुत बड़ा विश्वास जबता है बिमारी से लड़ने की उसकी ताकत कई कुना बढ़ जाती है जैसे हम देखते हैं जब होम आइस्वलेशन में रह रहे परिवार के पास प्रसाशन के लोग अक्सिमेटर लेकर जाते हैं दवाएं लेकर जाते हैं तो उसकी खोज ख़बर लेते हैं तो उस परिवार को संबल मिलता है क्या हम अके लिए नहीं हैं सात्यों कोविड के अलावा आपको अपने जीले के हर एक नागरित की इज ऑफ लिविंग का भी ध्यान रखना है हमें संक्रमन को भी रोकना है और दैनीक जीवन से जुड़ी जरूरी सप्लाई को भी बे रोट टोक चलाना है इसलिए स्थानियस तरपर कंटेन्मेंट के लिए जो भी गाइडलाइज जारी की गई है उनका पालन कराते सबाएं इस पर भी गौर करना है कि गरीब को परिशानी कम से कब हो किसी भी नागरी को परिशानी नावरे साथियों पी-एम केर्स के माध्यम से देश के हर जिले के अस्पतालों में आक्सिजन प्लांट लगाने पर तेजी से काम किया जा रहा है कई अस्पतालों में ये प्लांट काम करना शुरू भी कर जज़े भी चन्निगर काम ने सुना कितना बेनिफिट हुआ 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 और इसलिए आप से मेरा आगरह है कि जिस भी जिलों को ये प्लांट एलोट होने वाले हैं वहां हर ज़विर तैयारी पहले से पुरी होने पर ऑक्सिजन प्लांट और तेजी से सेट अप हो जाएगे अस्पतालों में ऑक्सिजन मोनिटरिंग कमिटी जितना सही काम करेगी उतना ही ऑक्सिजन का सही इस्तमाल हो पाएगा साथ्यों टीका करण कोविड से लड़ाई का एक ससक्त माध्यम है इसलिए इससे जुड़े हर ब्रह्म को हमें मिल करके उसको निरस्त करना है कोरोना के टीके की सप्लाई को बहुत बड़े स्तर पर बढ़ाने के निरंतर प्रयास किये जा रहे हैं वैक्सिनेशन के लेकर व्यवस्ताओं और पक्रियाओं को हेल्थ मिनिस्ट्री लगातार स्ट्रीम लाइन कर रही है कोर्सी ये हैं कि अगले 15 दिन का शेडूल राज्यों को एडवांस में मिल जाए इससे आपको भी पता रहेगा कि जीले में कितने लोगों के लिए वैक्सिन उपलब्द होने जा रही है और आपको किस हिसाब से तैयरी करनी है बैक्सिन बेस्टेज रोखने में जीलास तरप और सही प्रबंदन की भुमिका के बारे में भी आप अच्छी तरह जानते हैं आपके सहयोग से बैक्सिन बेस्टेज पूरी तरह रोख सकती है इतना ही नहीं आप्टिमम यूटिलाइजेशन की दिशा में हम सफलता पूबत आगे बढ़ सकते हैं साथियों ये समय एक प्रशासक के साथ ही एक हुमेन रिसोर्स और लोजिस्टिक मैनेजर के रुपे भी आपकी भुमिकाओ को टेश कर रहा है मेडिकल से जुड़ी सपलाई ही नहीं बलकि आपके जिले में दूसरी जरूरी सपलाई भी परियाप्त हो ये बहुत जरूरी है बरसात के मोसम में हम सब जानते हैं कि आप जो रोजमरा सरकार के कामों में जुड़े होते हैं लेकिन जैसे ही जून महेना सामने आना सुरू होता है, आपका ध्यान, मौसम, बारिस क्या हो सकता है, क्या कर उसमें जाता ही है। काफी आपको एटेंशन देना पड़ता है और इस बार भी बारिस सब सुरू होने जा रही है, तो स्वाभाविक आपको बरसाद के मोसम की जो चुनोतियां है जो एक्स्ट्रा आपके लिए बरड़न भी होती है जिम्यवारी भी होती है और इसलिए आपको बहुत तेजी से अपनी जरुरतों को मैप करना है और जरुरी प्रबंद करना है अब कई बार तेज बारिस के कारण बिजली चली जाती है और कहीं अस्पताल में बिजली चली गई तो बहुत बड़ा संकट हो जाएगा ऐसे समाएं तो ये चीजें अभी से हमको सोच नी पड़ेगी है चुनोति बड़ी है लेकिन हमारा होसला उससे भी बड़ा है और हमारा रिस्पोंस न भूतों न भविशती है ऐसा ही होना चाहिए इसी होसले और संकनन के साथ इसी इरादे और संकल्प के साथ हम देश को इस संकट से भार निकालेंगे अभी करोना के खिलाप आपको जो अनुभों मिलेंगे वो भविश्च में भी आपके भी और देश के भी ब का सही इस्तिवाल करके आप आगे भी देश की बड़ी सेवा कर सकते हैं मुझे विश्वास हैं कि आपके सही योग से आपके कुशल नेतृत्व से आपके कुशल प्रबंदन से भारत कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में मजबूती से आगे बढ़ेगा मुझे खुशी है कि आज सभी जोजी राजी से मिटिंग में हैं उनके सभी अमाने मुख्मंतियों ने भी समय निकाला जब कारकम की रचना कर रहे थे तब लग रहा था कि मुख्मंतियों का समय इसमें व्यस्ता करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि जिले के लोगों से बात करना आता है वो तो जानते ही थे लेकिन फिर भी इस विशे के प्रती गंभीता को लेकर के मुख्मंत्री भी इसमें जुड़े हैं यह बहुत ही स्वागत योग्या है मैं सभी आधणियों मुख्मंत्रियों का भी रुदय से आभार व्यक्त करता हूं और मुख्मंत्री जी के मारदर्शन में आपकी जिले की सारी टी में एक विश्वास के साथ संकल्प के साथ एक एक गाउं को कोरोना से बचाना है इस मंत्र को लेकर करके आप आगे बढ़ें और तेजी से रिकवरी रेट बढ़ें तेजी से पॉजिटिव केशों की संख्या बढ़ें तेजी से टेश्ट जादा हो इन सभी बातों पर बल देते हुए हम सभलता की दिशा में एक भी प्रयास न छोड़े एक भी प्रयोग न छोड़े मुझे विश्वास है कि जो आप से सुना है उसमें एक आत्मविश्वास भी है अनुभव भी है नए नए तोर तरीके भी है यह सारी चीजे अपने आप में बहुत बड़ा विश्वास पदा करती है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवात करता हूँ और बहुत बड़ा काम है फिल में रहना है आपके स्वास्त का भी जुरू ख्याल रखिये अपने परिबार जनों के स्वास्त का भी ख्याल रखिये और आप जिक्षेत्र को समाल रहे हैं वहां के एक एक ना पर काम आए इसी अपेक्षा के साथ बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत शुक्वाम नाए